हेलो गाईज, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि जब बहुत ज्यादा समर्ज में घर भी बढ़ जाती है आप देख रहे हैं कि इतनी तेज धूप निकली हुई है तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि अपने हम घर का टेंपरेचर या चत का टेंपरेचर हम एक से दो डिगरी तक घट मैंने यह एक आउनलाइन मैंने काफी रिसर्च किया इसके उपर आई सारे वेडियो देखे उसके बाद मैंने यह नेट परचेस किया अग्रोनेट के नाम से आपको आउनलाइन यह इसली मिल जाएगा तो आप देखे क्या किया मेरा यह पीछे का बेड्रूम एरिया है मैं काफी तपता था इसी लगने के बाद भी मुझे लगातार इसी को 24 23 पे चलाना पढ़ ला था तो मैंने क्या किया एक ही अग्रोनेट खरीद लेए इसकी डैमेंशन 10 बाई 3 है 10 मीटर्स बाई 3 मीटर्स आप देख सकते हैं तो मैंने क्या किया इसको पीछे पाइपलाइन पर पुरी तरीके से टाई कर दिया है यह तरीके का मैटरियल होता है पॉलिएस्टर टाइप मैटरियल आप समझ सकते हैं थोड़ा सा प्लास्टिक बेज मैटरियल है कंपनीज क्लेम करती है कि यह करीबन 50 परसेंट तक दिवाल में पूरी तरीके से टाई कर दिया है किनारे की दिवाल पे भी मैंने इसको पाइपलाइन जा रही उसमें जगह जगह पर टाई किया हुआ है वस्य ध्यान रखेगा कि जमीन से उचाही रहनी चाहिए आप डिफरेंस देख सकते हो जैसे कि विदाउट नेट एरिय है कि मुझे 28-29 पर मैं चला रहा हूं के बल और काफी बिटर एक्सपरियेंस मैं कर रहा हूं तो इससे करीबन दिफरेंस मैंने ना पा तो नहीं है बट मेरा अंदाज है कि चार डिगरी के आसपस डिफरेंस आ रहा है और मुझे फील हो रहा है वह बहुत आप एसली तो गा आप मान के चलिए यह आपको 10 x 3 की आपको 500 to 600 to 700 की रेंज में इसली मिल जाएगी और कुछ नहीं करना है आप देखिए इसको बस मैंने ऐसे तारों के थ्रू लोहे के वायर से टाई कर दिया इसके बॉर्डर सिले हुए आते ही है तो किनारे से फटने का डर नहीं है इसकी थोड़ी सी जो 3 मीटर वाला एरिया है वो थोड़ा रहता है नॉमल तो इसको आप मोड के सिल सकते हैं और आप देखिए चारों तरफ से आपने बस टाइटली बांद दीजेगा इदा प्रॉपर बांदेंगे नहीं तो हवा में उड़ेगी है नेट और इसके ब्रेकेज के कितना डिफ्रेंस हाएगा इसके लगाने से थाइंगी सू मच एट सथर्फ सानिंग ओफ